हेलो दोस्तों, आज हम एक रेगुलर indicator जो शायद आपने बहुत बार सुना भी होगा, बहुत सारे वीडियो भी देखे होंगे, बहुत बार उस बारे में पढ़ा भी होगा, जिसका नाम है RSI. इस वीडियो में मैं आपको एक RSI को एक अलग तरीके से देखने का, एक और अलग नजरिए से देखने का एक थियरी बताने वाला हूं। सो पहले एक समझते हैं कि RSI बेसिकली होता क्या है एक शॉर्ट थर्टी सेकेंड्स में। RSI मेरे लिए एक स्ट्रेंथ है जो एक मोमेंटम को प्ले करता है, ठीक है। बेसिकली जब वो मोमेंटम स्ट्रॉन्गर होगा, तेजी का रुख होगा, या जैसे on an average 14 period RSI हम लेते हैं, तो बेसिकली 14 पीरियड करता क्या है, जो एक लास्ट 14 डेज या 14 वीक्स, 14 मंथ जो भी आप ले रहे हो, उसमें जो एक तेजी का रुख वाली कैंडल होगी, समझ लो कि किसी वीक तीन टका चला होगा, किसी वीक चार टका चला होगा और घिरा होगा एक टका डेढ़ टका, तो ये क्या करता है, जो तीन टका चार टका चला उसको ज्यादा वेट्स देगा और पॉजिटिव और नेगेटिव को गिनेगा। तो इससे क्या होगा ना, जो स्ट्रेंथ है वो एक मेजर होती है एक ट्रेंड की। तो मैं ऐसा समझता हूं कि RSI बेसिकली एक स्टेमिना है एक जॉग और रन करने के लिए। तो वैसे ही जब एक ट्रेडिशनल थियरी ये बोलती है 70 के ऊपर Overbought है, 30 के नीचे Oversold है। आ, और अगर जब भी आप RSI प्लॉट करते हो, तो मैं यहाँ पर जैसे अगर मैं स्क्रीन पे आता हूँ तो मैंने यहाँ पर एक Nifty का चार्ट डाला है और मैं अगर RSI प्लॉट करता हूँ, जैसे मैं indicator ऐड कर रहा हूँ यहाँ पर RSI, ठीक है, तो आप RSI में देखोगे तो दो चीज आती है, एक होता है पीरियड जो एक 14 पीरियड बाय डिफॉल्ट चलता है, और एक होता है average period, which means that जो 9 बाय डिफॉल्ट होता है, तो मैं बाय डिफॉल्ट ही रख रहा हूं, कोई चेंज नहीं कर रहा हूं। तो 9 का और 14 का डिफरेंस क्या है, 14 पीरियड है जो 14 Trading डेज लेगा या Trading कैंडल्स लेगा या Trading बार्स लेगा, और 9 है वो जो एवरेज आएगी 14 डेज की जो एवरेज आने वाली उसका 9 पीरियड का वो एवरेज ले रहा है। एक सिंपल टर्म में मूविंग एवरेज आप जब, जब लेते हो तो मूविंग एवरेज क्या करता है, आपका जो एक्स पीरियड आपने जो भी लिया रहेगा 10 डेज, 20 डेज, 30 डेज, वो उस पीरियड का एवरेज लेता है। वैसे ही RSI जो 9 पीरियड है, जो पिछले 9 कैंडल्स का जो RSI है उसका एक एवरेज आपको प्लॉट करेगा। तो मैं यहाँ पर इसको प्लॉट करता हूँ चार्ट्स पे, तो आप देखोगे, ओके, तो यहाँ पर चार्ट्स में आपको दो, एक आ रही है ब्लू और एक आ रही है रेड लाइन। यहाँ पर आप देखोगे तो दो लाइन दिख रही है नीचे के इसमें, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, जो ब्लू लाइन है वो मेरा RSI पीरियड है, 14 पीरियड का जो कैलकुलेशन आ रहा है वो है, और जो रेड है वो 9 एवरेज है मेरी, ठीक है। तो हम जिसको ऑन एवरेज बहुत बार ऐसे लोग सिग्नल लाइन भी इसको बोलते हैं। तो एक थियरी है positive crossover, negative crossover, ठीक है। तो which means that positive cross मतलब RSI जो ब्लू लाइन है वो अपने 9 पीरियड के ऊपर जाता है तो हम उसको बोलते हैं पॉजिटिव, और वाइज वर्सा जब वो ब्लू लाइन रेड के नीचे जाते हैं, जो 14 पीरियड RSI जो एवरेज के नीचे जाएगी तो हम उसको बोलते हैं नेगेटिव क्रॉसओवर।
ओके, तो मैं इसी थियरी को एक इंप्लीमेंटेशन पे लाने वाला हूं यहाँ पर। अगर आप Definedge के यूजर हो, ठीक है, तो आप RZONE में जाना है आपको। RZONE में एक स्कैनर है इंडिकेटर डिगर, आप बॉटम में देखोगे तो, ठीक है, यहाँ पर मैं इंडिकेटर डिगर पे क्लिक कर रहा हूं, मैं RSI यहाँ पर ले रहा हूं, ठीक है। अब ये RSI क्या प्लॉट करेगा, जितने भी आप जो भी आप बास्केट लोगे या जो भी आप सेगमेंट लोगे या जो भी सेक्टर लोगे या जो भी इंडाइसेस लोगे, उसमें अगर आप इंडाइसेस ले रहे हो Nifty 50, तो Nifty 50 के स्टॉक्स आएंगे जिसका RSI आपको बताएगा, ठीक है। मैं जो थियरी आपको बताने वाला हूं बहुत सिंपल है। मैं because यहाँ पर एक ब्रॉडर मार्केट को कंसीडर कर रहा हूं, इसीलिए मैं Nifty की जो एनएससी की जो ऑल इंडाइसेस जो अवेलेबल है Nifty के ओर से, हम उसको प्लॉट कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, और उसको मैं डेली में प्लॉट कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको स्कैन पे क्लिक करूंगा तो मुझे यहाँ पर दिखाएगा कि मेरा जो इंडेक्स है उसका प्राइस क्या है। यहाँ पर आप देखोगे तो RSI दिखा रहा है, RSI का एवरेज दिखा रहा है और जो डिफरेंस है वो दिखा रहा है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंटली आपको ये देखना है RSI एंड एवरेज का जो कॉलम है यहाँ पर, ओके, इसको मैं सेग्रीगेट करूंगा तो यहाँ पर आपको दिखेगा नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, ओके, और थोड़ा नीचे जाओगे तो negative fresh crossover, which means that कि उसका क्रॉसओवर आज के दिन में है, नेगेटिव है, उसका मतलब है यार शायद वो कल एक दिन पहले या दो दिन पहले या तीन दिन पहले से चल चले जा रहा है, वो नेगेटिव ट्रेंड है, ठीक है। अब ये थियरी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एक ब्रॉडर मार्केट ब्रेथ देखने के लिए भी बहुत काम आती है, जिसको मैं देखता हूं कि ये जो ब्रॉडर इंडाइसिस है वो अपने स्ट्रेंथ लूज कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर वो स्ट्रेंथ पॉजिटिव है, स्ट्रेंथ नेगेटिव है। अगर ये नेगेटिव क्रॉसओवर है यहाँ पर, which means that कि द मोमेंटम जो है, जो बुलिश मोमेंटम है, अब वो लैक होते जा रहा है। यहाँ पर ये बेरिश, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि बेरिश हो चुका है, पॉसिबल हो सकता है कि वो रिट्रेसमेंट भी हो चुकी है, ठीक है। अब ये ब्रेड, ये ब्रॉडर ट्रेंड कभी कभार Nifty के साथ चलेगा, कभी कभार Nifty के साथ नहीं चलेगा। बहुत बार ऐसा होता है कि कोई सेक्टर आउट परफॉर्म कर रहा है, कोई सेक्टर अंडर परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पर आप देखोगे, ओके, because ये मैं शूट कर रहा हूं वेडनेसडे के दिन, जहां मार्केट एक नेगेटिव मोमेंटम के साथ ट्रेंड क्लोज हुआ था। HDFC bank ने एक बड़ा सा पोस्ट रिजल्ट के बाद आठ परसेंट का फॉल दिया। Bank Nifty में हमने बड़ी गिरावट देखी है, Nifty में हमने बड़ी गिरावट देखी, यहाँ पर दो टू परसेंट की Nifty में थी, over nearly four percent bank Nifty में थी। तो यहाँ पर आप देखिए बहुत सारे सेक्टर है, because अगर HDFC bank के वजह से मार्केट गिरी है यहाँ पर, तो सिर्फ वो नेगेटिव बैंक इंडेक्स होना चाहिए। बट इंटरेस्टिंगली यहाँ पर ब्रॉडर ट्रेंड में आप देख रहा हूं तो हेल्थ केयर नेगेटिव हो चुका है, मिड सिलेक्ट नेगेटिव हो चुका है, सीपीएसई जस्ट नेगेटिव हुआ है यहाँ पर। ओके, अब इसमें फ्रेश क्रॉस ओवर क्या है जब मार्केट ने गिरी, digital, okay, large mid fifty, large mid two fifty, यहाँ पर हमने बहुत सारे सेक्टर्स है। मिड कैप 150 अब एक नेगेटिव क्रॉस ओवर पे है डेली चार्ट्स में। uh, यहाँ पर आप देखोगे तो uh, बहुत सारे इंडेक्स है, Nifty 100, Nifty 200, Nifty 50, Nifty 500, Nifty bank index. Okay, अब आप लिस्ट देखोगे against the negative to positive. Okay, यहाँ पर लिस्ट बहुत छोटी है। कंज्यूमर ड्यूरेबल एक इंडेक्स है जो अभी तक पॉजिटिव में चल रहा है। uh, मैं नीचे जाऊंगा तो IT Index है जो एक पॉजिटिव में चल रहा है। अपार्ट फ्रॉम that यहाँ पर मुझे ब्रॉडर ट्रेंड एक RSI नेगेटिव क्रॉसओवर सी, इसको दो तरीके से हम देख सकते हैं, इंटरप्रेट कर सकते हैं। Either the trend is reversing depending upon the charts, आप वो देख सकते हो इंडिविजुअल चार्ट्स में जाके। Either the momentum is lacking and which may go into the time consolidation as well. Okay, so ये दो थियरी को, इस थियरी को हम दो तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। आप इसको वीकली में भी स्कैन कर सकते हैं, मंथली में भी स्कैन कर सकते हैं। अगर मैं वीकली में यही स्कैन करूंगा, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप फ्राइडे के डेटा के बाद इसको वीकली स्कैन कीजिए, तो आपको वीकली क्लोज के बाद जो RSI का जो फिगर होगा वो आपको पर्टिकुलरली राइट मिल जाएगा। बट एक जस्ट एक हम मिड ऑफ द वीक है, हम फिर भी अगर इसको करते हैं तो यहाँ पर आप देखिए Nifty कंज्यूमर ड्यूरेबल्स एक पॉजिटिव में है वीकली चार्ट्स पर, हेल्थ केयर पॉजिटिव है वीकली चार्ट्स पर, और डिजिटल है पॉजिटिव चार्ट्स पर। वो ती, तीन चार को छोड़ के सारे के सारे एक मोमेंटम अभी भी पॉजिटिव में। यहाँ पर आप देखेंगे तो सीपीएसई वीकली पॉजिटिव है, कंजम्पशन वीकली पॉजिटिव है, एनर्जी वीकली पॉजिटिव है। ओके, सो यस पॉजिटिव। और यहाँ पर हम थोड़े से नीचे जाएंगे तो Nifty 100 वीकली में एक नेगेटिव क्रॉसओवर के रूप पर रहा है। यस, वीकली का क्लोज एक इंपॉर्टेंट होगा यहाँ पर RSI के मेजर के लिए, बट जस्ट हम मिड ऑफ द वीक में है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक पॉजिटिव है। तो ये एक इंडिकेटर है RSI का, because manually देखना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, बट ये नेगेटिव क्रॉसओवर आप जब मार्केट ब्रेथ को देखने का स्टार्ट करोगे आपको ये इंडिकेशन आएगा कि यस शायद एक मार्केट रेंज बाउंड में जा सकता है, नो Trading जोन में जा सकता है। अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हो यहाँ पर, you can even think of looking at straddle and strangles वहां पर, because बहुत बार ऐसा होता है कि अगर टाइम करेक्शन में मार्केट एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस जोन में ट्रेड हो रहा है तो वहां पर आपको एक वो ऑप्शन स्ट्रेटेजी भी आप इंप्लीमेंट कर सकते हो। बट यस, एक ब्रॉडर ट्रेंड यहाँ पर आपको इंडिकेट करेगा कि ब्रॉडर ट्रेंड मोमेंटम लैक कर रहा है या अभी भी पॉजिटिव ट्रेंड में है, या वीकली अगर आपको थोड़े मीडियम टर्म के लिए देखना तो वीकली देख सकते हो, इवन मंथली भी इसको चेक कर सकते हो। बट मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप वीकली देख रहे हो तो फ्राइडे के क्लोज के बाद देखिए, मंथली सजेस्ट देख रहे हो तो आप मंथ एंड के बाद देखिए। बट ये एक अच्छा इंडिकेशन होता है मार्केट को एक अलग नजरिए से RSI को देखने का, मार्केट ब्रेथ कंसिडर करने के लिए। सो, शायद आपने RSI बहुत बार एक वीडियोस भी देखे होंगे, बहुत सारे बुक्स में भी पढ़ा होगा। I guess this is the first time ये एंगल से आपने शायद RSI को कभी देखा नहीं होगा। एंड uh, ये एक नेगेटिव क्रॉसओवर बहुत इंटरेस्टिंग पॉजिटिव क्रॉसओवर इवन बहुत बार ऐसा होता है कि मार्केट एक एक्सट्रीम फियर में होता है जब डाउन ट्रेंड में होता है और आपको सडनली एक दिन ऐसा होता है कि मार्केट ने रिवर्सल दिया और मोमेंटम एक पॉजिटिव क्रॉसओवर के बाद आता है। तो जनरली क्या होता है ना, एक सडन फॉल के बाद, अगर एक सडन फॉल के बाद जो रिवर्स आ रहा है तो आपको शायद वो कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस का प्ले होता है और थोड़े टाइम के बाद एक नेगेटिव क्रॉसओवर या पॉजिटिव क्रॉसओवर। अगर आप रिसेंट रैली देखोगे तो रिसेंट रैली में जो आया था, हम नियरली 21,000 के आसपास, 21,800 के आसपास थोड़ा सा कंसोलिडेशन कर रहे थे, हम 22 हमने पार कर दिया, बट वो एक गैप अप ओपन होने के बाद भी एक मोमेंटम कंटिन्यू नहीं हुआ था जो हमने 20,400 के बाद देखा था। तो शायद मुझे लगता है कि वो रीजन है इसीलिए कि आज के फॉल के बाद नेगेटिव क्रॉसओवर हो सकता है यहाँ पर मार्केट में। तो शायद एक ट्वेंटी टू थाउजेंड जो रिसेंट हाई था twenty two one twenty four may act as a minor resistance zone over here और प्रॉब्ली ट्वेंटी टू थाउजेंड। तो ये एक एंगल से आप RSI को कंसीडर कर सकते हो। Signing off, Brijesh Bhatia.